लंबे समय से बीमारी से जूझ रहे Nitish kumar आखिरकार आज मीडिया के सामने आ ही गए। मुख्यमंत्री Nitish kumar इस कदर बीमार हुए थे कि बिहार में सियासत तेज हो गई थी। कांग्रेस की बैठक में जाने से पहले ही नीतीश बीमार हो गए थे और नीतीश के बीमारी के कारण ही कांग्रेस को अपनी बैठक तक रद्द करनी पड़ी। विपक्षी दलों की बैठक बुलाई गई थी तीन राज्यों में चुनाव हारने के बाद, लेकिन Nitish kumar ने जो खबर बाहर भिजवाई वो ये थी कि CM बीमार हैं, नहीं जा पाएंगे। Nitish kumar के नाराजगी का यह आलम था। पिछले एक सप्ताह से जो Nitish kumar बीमार चल रहे थे, बिहार में किसी भी कार्यक्रम में मुख्यमंत्री शामिल नहीं हो रहे थे, कोई भी सरकारी कार्यक्रम में CM नहीं पहुंच रहे थे। CM आवास के बाहर जब सरकारी राजकीय समारोह का आयोजन किया गया था, उस कार्यक्रम में भी CM नहीं पहुंचे थे। उसके बाद बिहार के सियासत में Nitish kumar के जो शुभचिंतक हैं, जो विपक्ष में बैठे हैं, उन्होंने कहा कि मुख्यमंत्री Nitish kumar का मेडिकल बुलेटिन जारी होना चाहिए कि आखिर Nitish kumar कितने बीमार हैं, क्या साजिश Nitish kumar के खिलाफ रची जा रही है, कहीं ऐसा तो नहीं कि मुख्यमंत्री Nitish kumar को बीमार बनाकर कुछ बड़ा खेल खेलने की कोशिश की जा रही है। लेकिन इस बीच कल एक सूचना आई कि बिहार के मुख्यमंत्री Nitish kumar Cabinet की बैठक में जा सकते हैं। तैयारी पूरी थी, मीडिया का जमावड़ा मुख्य सचिवालय के पास था और CM Nitish kumar अचानक Cabinet के लिए मुख्यमंत्री आवास से निकलते हैं और Cabinet की बैठक में शामिल होते हैं। मुख्यमंत्री Nitish kumar Cabinet की बैठक में तकरीबन आधे घंटा तक रहते हैं। Cabinet की बैठक होती है, बैठक में कई मुद्दों पर फैसला होता है। उसके बाद मुख्यमंत्री Nitish kumar सचिवालय के अंदर अपने चैम्बर पहुंचते हैं, वहां अधिकारियों से बातचीत करते हैं, कई मामलों पर फीडबैक लेते हैं और फिर CM बाहर निकलते हैं। मुख्यमंत्री की यह तस्वीरें देखिए, लंबे समय के बाद मुख्यमंत्री आज सड़कों पर थे। मीडिया के कैमरे मुख्यमंत्री Nitish kumar को फॉलो कर रहे थे। मुख्यमंत्री का कारकेड धीरे धीरे सचिवालय से आगे निकला, मीडिया के कैमरे पीछे पीछे। मुख्यमंत्री ने गाड़ी को स्लो करवाया, हालांकि मुख्यमंत्री रुके नहीं, ना ही मीडिया से उन्होंने बातचीत की, बस सबके सामने हाथ जोड़ते हुए मुख्यमंत्री आगे निकल गए एक अड़े मार्ग अपने आवास के लिए। तो जो सियासत में कयासों का दौर था कि आखिरकार मुख्यमंत्री Nitish kumar इतने दिनों से CM आवास में क्यों कैद हैं, किस तरीके के बीमारी से CM जूझ रहे हैं, उन तमाम सवालों का जवाब Nitish kumar खुद मीडिया के सामने Cabinet की बैठक में पहुंचकर उन्होंने तय कर दिया कि CM अब पूरी तरीके से फिट हो गए हैं, Nitish kumar अब स्वस्थ हो गए हैं, सरकारी कामकाज को फिर देखेंगे। नीतीश बीमार होके जो काम नहीं कर पाए थे स्वस्थ होके फिर करेंगे। अब सवाल यह है कि Nitish kumar की बीमारी कई राजनीतिक कारणों से भी अहम हो जाता है। एक तो कांग्रेस की हार, दूसरा इंडिया गठबंधन में Nitish kumar की अब बड़े कद पर Nitish kumar को भेजने की कोशिश, गठबंधन के अंदर सवाल उठने लगे हैं। कांग्रेस के अंदर Nitish kumar के लिए डिमांड होने लगी है। कांग्रेस में घमासान है कि अब Nitish kumar का चेहरा आगे लाया जाए। Nitish kumar के लिए जैसे ही यह बातें सामने आई, नीतीश धीरे धीरे ठीक होते दिखाई पड़ रहे हैं। आज नीतीश खुद को फिट दिखाते हुए दिखे, nitish cabinet की बैठक में पहुंचे। हालांकि मीडिया से उन्होंने दूरी जरूर बनाई, लेकिन हम जो तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं, तस्वीरें देखिए, मुख्यमंत्री Nitish kumar जब Cabinet की बैठक से वापस लौट रहे थे तब की तस्वीरें। यानी JDU के लिए, Nitish kumar के समर्थकों के लिए यह अच्छी खबर है कि नीतीश अब वापस लौट गए हैं। अब फिर से नीतीश निकलेंगे नए मुहिम पे।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.